हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel LEARNWITHKD पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बौद्ध एवं जैन धर्म से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो देर किस बात की, आइए बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। MAHATMABUDDH का जन्म एवं निर्वाण। निर्वाण दोस्तों कहते हैं ज्ञान की प्राप्ति को। ज्ञान की प्राप्ति किस दिन प्राप्त हुआ था? तो दोस्तों सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, वैशाख पूर्णिमा को। दोस्तों MAHATMABUDDH का जन्म वैशाख पूर्णिमा के दिन पाँच ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। बौद्धों के लिए सबसे पवित्र दिन होता है। उन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग, दोस्तों बौद्ध धर्म में गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है, तो इन्होंने उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग कर दिया। पैंतीस वर्ष की आयु में बोध गया में वैशाख पूर्णिमा की रात वट वृक्ष के नीचे पुनपुन नदी, जिसे निरंजना नदी कहते हैं, के तट पर सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ। दोस्तों जब सिद्धार्थ को या MAHATMABUDDH को ज्ञान प्राप्त हुआ तो आपकी आयु थी पैंतीस वर्ष थी। बोध गया में आपको ज्ञान प्राप्त हुआ, वैशाख पूर्णिमा की रात को ज्ञान प्राप्त हुआ था। दोस्तों वट वृक्ष के नीचे थे। और निरंजना या पुन, निरंजना का उपनाम है पुनपुन नदी। पुनपुन नदी के तट पर सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। MAHATMABUDDH किस वंश से संबंधित थे? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा option C, option C the right answer, Shakya वंश। दोस्तों MAHATMABUDDH का जन्म नेपाल के तराई क्षेत्र में स्थित कपिलवस्तु के लुम्बिनी ग्राम में, दोस्तों कपिलवस्तु के लुम्बिनी ग्राम में शाक्य नामक एक क्षत्रिय कुल में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। आपका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। दोस्तों पहले प्रश्न में हम पढ़ चुके हैं, वैशाख पूर्णिमा के दिन पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में आपका जन्म हुआ था। तो दोस्तों MAHATMABUDDH को शाक्य मुनि भी कहा जाता है। इनके पिता शुद्धोधन, MAHATMABUDDH के पिता का नाम था शुद्धोधन, कपिलवस्तु के शाक्य गण के मुखिया थे। हमारा अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति कौन था? दोस्तों कहना कि अंतिम व्यक्ति कौन था? तो दोस्तों गौतम बुद्ध ने अपने जीवन के अंतिम समय में या अंतिम व्यक्ति जिनको गौतम बुद्ध ने दीक्षित किया वो थे Subhadda. Option D is the right answer, Subhadda. दोस्तों MAHATMABUDDH अपने जीवन के अंतिम दिनों में धर्म प्रचार करने के लिए हिरण्यवती नदी के तट पर स्थित कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी में अपने शिष्य चुंद के यहाँ पहुंचे। इनके इनके शिष्य का नाम था चुंद, जिसके यहाँ ये पहुंचे थे, जहाँ सुकर्मादव, सुकर्मादव सुअर का मांस खाने के कारण चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। बौद्ध ग्रंथों में इसे महापरिनिर्वाण कहा गया है। गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा गया है या कहा जाता है। मृत्यु के पूर्व कुशीनारा के परिवारजक, परिवारजक सुभद्र को सुभद्र को उन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तन में दिया था। दोस्तों, बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश दिया था सारनाथ में, ऋषिपत्तन, जिसे बौद्ध ग्रंथ में धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है, परिवर्तन। दोस्तों, जब MAHATMABUDH ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, तो उस पहले उपदेश को कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन, धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। और बुद्ध ने अंतिम वर्षा काल वैशाली में बिताया था। दोस्तों, अपने जीवन का अंतिम वर्षा काल गौतम बुद्ध ने वैशाली में बिताया था। दोस्तों, बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। प्रश्न है, अष्टांग मार्ग की संकल्पना, अष्टांग मार्ग की संकल्पना अंग है। दोस्तों, किसका अंग है? किसका अंग है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, धर्म चक्र परिवर्तन की विषय वस्तु का। दोस्तों, गौतम बुद्ध ने दुख की निवृत्ति के लिए अष्टांगिक मार्ग का उपाय बताया। इसके आठ तत्व हैं: सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति एवं सम्यक समाधि। दोस्तों, अष्टांगिक मार्ग धर्म चक्र परिवर्तन की विषय वस्तु का अंग है। अष्टांगिक मार्ग को भिक्षुओं का कल्याण मित्र कहा जाता है। दोस्तों, ये जो अष्टांगिक मार्ग है इसको भिक्षुओं का कल्याण मित्र कहा जाता है, भिक्षुओं का कल्याण मित्र कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। त्रिपिटक क्या है? तो दोस्तों सही जवाब हो जाएगा option D, option D is the right answer, बौद्ध साहित्य है। दोस्तों, बौद्ध साहित्य में MAHATMABUDH के ज्ञान प्राप्त करने के समय से लेकर महापरिनिर्वाण तक के प्रवचनों को संग्रहित किया गया है। इन्हीं को त्रिपिटक कहते हैं। इन्हें तीन भागों में बांटा गया है। पहला है विनय पिटक, दूसरा है अभिधम्म पिटक और तीसरा है सुत्त पिटक। दोस्तों, विनय पिटक की रचना उपाली ने की। विनय पिटक, विनय पिटक की रचना उपाली ने की थी, उपाली ने, जिसमें बौद्ध संघों के नियमों का वर्णन है। दोस्तों बात याद रखिए, विनय पिटक में बौद्ध संघ के नियमों का वर्णन है और इसकी रचना की थी उपाली ने। तथा सुत्त पिटक, सुत्त पिटक की रचना आनंद ने की थी, जिसमें बुद्ध के उपदेशों और संवादों का संग्रह है। दोस्तों, सुत्त पिटक की रचना आनंद ने की है और इसमें बुद्ध के उपदेशों और संवादों का संग्रह है। और अभिधम्म पिटक की रचना तिस्य ने की है। अभिधम्म पिटक जो कि आखिरी पिटक है, तीसरे नंबर का पिटक है अभिधम्म पिटक, इसकी रचना तिस्य ने की थी, जिसमें बुद्ध के आध्यात्मिक एवं दार्शनिक विचारों का संकलन है। अभिधम्म पिटक की रचना तिस्य ने की, इसमें बुद्ध के आध्यात्मिक एवं दार्शनिक विचारों का संकलन है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आलार कलाम कौन थे? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, बुद्ध के गुरु। दोस्तों आलार कलाम सांख्य दर्शन के आचार्य एवं प्रसिद्ध साधक थे। महाभिनिष्क्रमण गृह त्याग के पश्चात ज्ञान की खोज में बुद्ध ने आलार कलाम से दीक्षा, दीक्षा को कहते हैं शून्यवाद का ज्ञान, दीक्षा प्राप्त की थी, अतः उन्हें बुद्ध का गुरु भी कहा जाता है। बुद्ध के अन्य गुरु उदक रामपुत्र भी माने जाते हैं। बुद्ध के जो अन्य गुरु हैं उनमें गुरु उदक रामपुत्र भी माने जाते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
निम्नलिखित में से किसे एशिया का ज्योतिपुंज, लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है? दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। एशिया का ज्योतिपुंज, लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है गौतम बुद्ध को। Option A is the right answer. दोस्तों गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है। गौतम बुद्ध के जीवन पर एडविन अर्नाल्ड ने light of Asia, Edwin Arnold ने लाइट ऑफ एशिया नामक काव्यिक पुस्तक की रचना की थी। इन्होंने इस पुस्तक को लिखने के लिए बौद्ध ग्रंथ ललित विस्तार की सहायता ली थी। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है ललित विस्तार ग्रंथ है, इसकी सहायता से एडविन अर्नाल्ड ने लाइट ऑफ एशिया नामक पुस्तक की रचना की थी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीत की अध्यक्षता किसने की थी? प्रश्न कह रहा है कि जब गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई थी तो उस टाइम जो प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए दोस्तों, option A is the right answer, Mahakashyap. दोस्तों बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीति जो कि चार सौ तिरासी ईसा पूर्व हुई थी, इसका आयोजन हुआ था राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में किया गया था। प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में तथा बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों, सुत्त पिटक और विनय पिटक पिटक में संकलित किया गया। यह संगीत अजात शत्रु, अजात शत्रु जो कि हर्यक वंश का शासक था। प्रथम बौद्ध संगीत अजात वंश, अजात शत्रु के शासनकाल में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में हुई थी, के शासनकाल में आयोजित की गई थी एवं इसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। दोस्तों प्रथम बौद्ध संगीत की अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। इसमें बुद्ध के शिष्य आनंद और उपाली भी उपस्थित थे। बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध ग्रंथ में महापरिनिर्वाण की संज्ञा दी गई है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी गुप्त वंश। दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण केंद्र व बौद्ध पीठ था। यह दक्षिणी बिहार में राजगीर के निकट स्थित है। इसकी स्थापना का श्रेय गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम 450 से 470 ईस्वी को प्राप्त है। तुर्क मुस्लिम शासक बख्तियार खिलजी ने ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में इसे पूर्णतः नष्ट कर दिया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है। शून्यता का सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया था? वो बौद्ध दार्शनिक हैं। Option A is the right answer, Nagarjuna. दोस्तों प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक नागार्जुन माध्यमिक या शून्यवाद मत के प्रवर्तक हैं, जिनकी प्रसिद्ध रचना माध्यमिक कारिका है। इसे सापेक्षवाद भी कहा जाता है। नागार्जुन ने प्रतीत्य प्रतीत्य समुत्पाद को ही शून्यता कहा है। इन्होंने प्रतीत्य समुत्पाद को ही शून्यता कहा है। शून्यवाद के अनुसार परम तत्व को बुद्धि अथवा विचारों के द्वारा नहीं समझा जा सकता। इन्होंने कहा है कि परम तत्व को बुद्धि अथवा विचारों के द्वारा नहीं समझा जा सकता।
दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि वीडियो आपको कैसी लगी है। और दोस्तों, ये भी बताएँ हमें कि हमें कि, किस टॉपिक पर आपको वीडियो की ज़रूरत है, ताकि हमारी टीम उस टॉपिक पर वीडियो बनाकर ला सके आपके लिए। हमारा अगला प्रश्न है, JAINDHARM का आधारभूत नैतिक मूल्य क्या है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, अहिंसा। दोस्तों, अहिंसा JAINDHARM का आधारभूत नैतिक मूल्य है। JAINDHARM में अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य एवं अपरिग्रह नामक पांच महाव्रतों की व्यवस्था की गई है। दोस्तों, अहिंसा से है कि जीव की हिंसा, हत्या नहीं करेंगे। अगला है सत्य, सत्य में है कि सदा सत्य बोलेंगे। दोस्तों, ये पांच महाव्रत हैं JAINDHARM के। अपरिग्रह है संपत्ति अर्जित ना करना, और अस्तेय है चोरी ना करना, और ब्रह्मचर्य है इंद्रियों को वश में करना। ये पांच महाव्रत JAINDHARM में हैं। JAINDHARM में इन पांच महाव्रतों की व्यवस्था की गई है: अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह, अस्तेय और ब्रह्मचर्य। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। JAINDHARM में पूर्ण ज्ञान के लिए किस शब्द का उल्लेख किया गया है? पूर्ण ज्ञान के लिए JAINDHARM में किस शब्द का उल्लेख किया गया है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, कैवल्य। दोस्तों, JAINDHARM में पूर्ण ज्ञान के लिए कैवल्य, मोक्ष की प्राप्ति शब्द का प्रयोग किया गया है। कैवल्य का मतलब होता है मोक्ष की प्राप्ति करना। JAINDHARM के चौबीसवें तीर्थंकर MAHAVEERSWAMI को बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद जृंभिक ग्राम, दोस्तों जृंभिक ग्राम में ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे कैवल्य पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ। दोस्तों, जो MAHAVEERSWAMI थे ये JAINDHARM के चौबीसवें तीर्थंकर थे। इन्होंने बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद जृंभिक ग्राम में ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे पूर्ण ज्ञान कैवल्य की प्राप्ति की थी। फलतः ज्ञान प्राप्ति के पश्चात महावीर केवलिन कहलाए। दोस्तों, ज्ञान प्राप्ति के बाद इन्हें केवलिन कहा गया। उन्हें जिन, जिन का अर्थ होता है विजेता, अरहत का होता है अर्थ पूज्य तथा निर्ग्रंथ का अर्थ होता है बंधन रहित भी कहा जाता है। दोस्तों, MAHAVEERSWAMI को जिन, अरहत और निर्ग्रंथ भी कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, MAHAVEERSWAMI का जन्म किस कुल में हुआ था? दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा option B, option B is the right answer, ज्ञात्रक। दोस्तों, महावीर का जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम के ज्ञात्रक कुल के राजा सिद्धार्थ के यहाँ 540 ईसा पूर्व, 540 ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। MAHAVEERSWAMI के बचपन का नाम वर्धमान था। इनकी माता का नाम यशोदा था। इनके पिता सिद्धार्थ कुंडग्राम के क्षत्रिय कुल के प्रधान व माता त्रिशला लिच्छवी नरेश चेटक की बहन थी। महावीर ने अपना महावीर ने अपना उपदेश प्राकृत भाषा में, दोस्तों इन्होंने अपना उपदेश प्राकृत भाषा में दिया था। महावीर के प्रथम अनुयायी उनके दामाद जामाली बने। दोस्तों, महावीर की पत्नी का नाम यशोदा था। पिता इनके सिद्धार्थ थे, क्षत्रिय कुल के प्रधान थे और इनकी माता त्रिशला थी जो कि लिच्छवी नरे-, लिच्छवी नरेश चेटक की बहन थी। दोस्तों, MAHAVEERSWAMI ने अपना उपदेश प्राकृत भाषा में दिया है और इनके प्रथम अनुयायी इनके दामाद जामाली बने।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे बौद्ध धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन है? MAHATMABUDDH. JAINDHARM के प्रमुख प्रश्नों के बारे में बात करने जा रहे हैं। इनका जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। MAHATMABUDDH का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। आपका जन्म स्थल है लुम्बिनी वन, कपिलवस्तु, वर्तमान रुमिन रुम्मिनदेई, नेपाल में। इनके पिता थे शुद्धोधन, जो कि शाक्यों के राज कपिलवस्तु के शासक थे। इनकी माता का नाम था महामाया देवी, जो कि कोलीगढ़ राज्य की थी। इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ, इनका गोत्र था गौतम। इनका पालन पोषण किया था विमाता गौतमी प्रजापति ने। इनका विवाह हुआ था सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा कोली गणराज्य की राजकुमारी के साथ। दोस्तों, इनके पुत्र का नाम था राहुल। गृह त्याग की घटना को बौद्ध घर, बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। इनके सारथी का नाम था चन्ना, इनके घोड़े का नाम था कंथक और इनके गुरु ध्यान गुरु, जो इनके पहले गुरु थे, उनका नाम था आलार कलाम। दोस्तों, MAHATMABUDDH को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के नीचे, वैशाख पूर्णिमा की रात को दोस्तों, और ये उसी दिन से ये बुद्ध कहलाने लगे। और ज्ञान प्राप्ति का स्थल दोस्तों गया बोध विहार में निरंजना नदी का तट था। इस घटना को संबोधि कहा गया है। और दोस्तों वट वृक्ष, वट वृक्ष के नीचे दोस्तों, इसी वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और प्रथम उपदेश दोस्तों स्थल था ऋषिपत्तन सारनाथ में। पाली भाषा में प्रथम उपदेश उन्होंने दिया था। पांच ब्राह्मणों पंचवर्गीय को सर्वप्रथम उपदेश दिया था और प्रथम उपदेश को धर्म चक्र, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। इनके शिष्य थे आनंद व उपाली। धर्म प्रचार का स्थल था शाक्य, काशी, मगध, अंग, मल्ल, वज्जी, कौशल राज। और जीवन कांत था इनके, MAHATMABUDDH के जीवन कांत था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, आयु अस्सी वर्ष, दिन था वैशाख पूर्णिमा, स्थल था कुशीनगर उत्तर प्रदेश, कसिया गांव, महापरिनिर्वाण मृत्यु के बाद। दोस्तों अब हम जानेंगे MAHATMABUDDH के जीवन से जुड़ी घटनाएं एवं उनके प्रतीक के बारे में। दोस्तों MAHATMABUDDH के जन्म को कमल के फूल से दिखाया गया है। गृह त्याग का चिन्ह है घोड़ा। दोस्तों MAHATMABUDDH के ज्ञान प्राप्ति का चिन्ह है पीपल का वृक्ष। निर्वाण को दिखाया गया है पद चिन्ह से और प्रथम उपदेश को दिखाया गया है मृग सहित चक्र से। मृग सहित चक्र से MAHATMABUDDH के प्रथम उपदेश को दर्शाया गया है। अब दोस्तों दूसरी लिस्ट में हम बात करेंगे MAHAVEERSWAMI जी के बारे में, जो कि JAINDHARM के चौबीसवें तीर्थंकर थे। दोस्तों MAHAVEERSWAMI का जन्म हुआ था पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में। इनका जन्म स्थल था कुंडग्राम के वैशाली के निकट बिहार में। इनके पिता थे सिद्धार्थ, जो कि वज्जी संघ के कुंडग्राम के ज्ञात्रिक क्षत्रिय कुल के प्रधान थे। इनकी माता थी तिरसला, जो कि लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। इनके बचपन का नाम था वर्धमान महावीर। दोस्तों MAHAVEERSWAMI की पत्नी का नाम था यशोदा, जो कि कुंडी गोत्र के राजा समरवती की कन्या थी। और इनकी पुत्री का नाम था प्रियदर्शना, प्रियदर्शना अड़ोजा। इनके दामाद थे जमाली, प्रथम विरोधी थे ज्ञान प्राप्ति के चौदहवें वर्ष में।
और दोस्तों इनके शिष्य थे मक्खलीपुत्र गोशाल, जो कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक हैं। मक्खलीपुत्र गोशाल आजीवक संप्रदाय के संस्थापक। दोस्तों इनके प्रथम शिष्य थे जामाली, जो कि इनके दामाद थे। द्वितीय विरोधी इनके थे तीस गुप्त, ज्ञान प्राप्त किए सोलहवें वर्ष में। द्वितीय विरोधी इनके थे तीस गुप्त। दोस्तों गृह त्याग को इन्होंने गृह त्याग इन्होंने किया तीस वर्ष की आयु में, बड़े भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से। बड़े भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से MAHAVEERSWAMI ने तीस वर्ष की आयु में गृह त्याग किया। इनको ज्ञान की प्राप्ति कब हुई दोस्तों? बारह वर्ष की तपस्या के बाद MAHAVEERSWAMI को ज्ञान की प्राप्ति हुई। और जिस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई वो जगह जृंभिक ग्राम में रुजुपालिका नदी के तट पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। साल वृक्ष दोस्तों, साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। और प्रमुख उपदेश इन्होंने दिए राजगृह में वितुलाचल पहाड़ी पर वाराकर नदी के तट पर। दोस्तों प्रमुख उपदेश राजगृह में वितुलाचल पहाड़ी पर वाराकर नदी के तट पर। और दोस्तों इनकी प्रमुख उपाधि है केवलिन, कैवल्य, सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त व्यक्ति, जिन विजेता, निर्ग्रंथ बंधन रहित और अरहत पूज्य। दोस्तों MAHAVEERSWAMI के जीवन का अंत हुआ पावापुरी राजगृह बिहार में बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हस्तीपाल के यहाँ, जो कि मल्ल गणराज के प्रधान का शासित क्षेत्र था। दोस्तों अब हम बात करेंगे पार्श्वनाथ की, जो कि JAINDHARM के तेईसवें तीर्थंकर थे। दोस्तों इनका जन्म हुआ था MAHAVEERSWAMI के जन्म से 250 वर्ष पहले, 250 वर्ष पूर्व पार्श्वनाथ जो कि JAINDHARM के तेईसवें तीर्थंकर थे, इनका जन्म हुआ था। इनके पिता थे अश्वसेन, जो कि काशी के राजा थे, और पार्श्वनाथ की माता का नाम था वामा देवी, जो कि नरवर्मन की पुत्री थी। इनकी पत्नी का नाम था प्रभावती, जो कि कुशस, कुश स्थल की राजकुमारी थी। और विवरण का मिलता है दोस्तों पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थंकर थे। जैन ग्रंथों में पार्श्वनाथ को पुरुषाद नियम, पुरुषाद नियम अर्थात परम पुरुष, दोस्तों पार्श्वनाथ को JAINDHARM में परम पुरुष कहा गया है। इनके अनुयायियों को निर्ग्रंथ कहा जाता था। दोस्तों जो पार्श्वनाथ के अनुयायी थे इनको निर्ग्रंथ कहा जाता था। तो दोस्तों ये थे बौद्ध एवं जैन धर्म से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आने वाली परीक्षाओं में बहुत ही उपयोगी साबित होंगे आपके लिए। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में चैनल की प्लेलिस्ट दी गई है, वहां पर आप जाएं और सारी वीडियोज़ को देखें। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।